नमस्कार दोस्तों, मैं rahul mishra और मैं आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल SSCtube में। तो फिलहाल उम्मीद करता हूं कि आप सभी लाइव आ गए हैं, सुबह सुबह सात बजे हुए बज चुके हैं और अब हमारा Current Affairs नॉर्मल हो गया है, यानी कि पिछले दिनों के लगभग हमने सभी न्यूज़ कवर कर ली है। एक दो न्यूज़ आज भी कवर हो जाएगी और आपका फिर Current Affairs एकदम अपडेटेड फॉर्म में चलने लगेगा। तो I think अगर मैं लाइव हो गया हूं तो वीडियो को थोड़ा सा कर दीजिए शेयर, लाइक कर दीजिए और मैं लाइव हो गया हूँ, I think मैं लाइव हूँ और आप सभी को नज़र आ रहा हूँ। भैया बहुत कम लोग हो, थोड़ा सा वीडियो वीडियो शेयर वेयर कर दो, है ना, काहे मारे डाल रहे हो एक आदमी को। तो 8 September daily current affairs, आज की हेडलाइंस इस प्रकार। 7 September को मनाया गया international day of clean air for blue skies. आज इसके जरिए हम लोग जान लेंगे कि September में कौन-कौन से डेज आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। 6 से 12 September 2021 के बीच मनाया जा रहा है फूड प्रोसेसिंग वीक। ये ministry of food processing industry and government of India की पहल है। नमिता गोखले को मिला 7वां यामीन हजारिका पुरस्कार। अवनी ने पैरालंपिक समापन में किया भारतीय दल का नेतृत्व। द मॉर्निंग कंसल्ट सर्वे के मुताबिक नरेंद्र मोदी बने दुनिया के सबसे लोकप्रिय नेता, कई दिग्गज नेताओं को पीछे पछाड़ा। भारत का पहला डुगोंग अभ्यारण्य तमिलनाडु में स्थापित किया जाएगा। चंडीगढ़ को मिला अपना पहला पोलन कैलेंडर। सुपर थर्टी के संस्थापक आनंद कुमार को अभी हाल ही में एक प्रतिष्ठित पुरस्कार से सम्मानित किया गया। आईआईटी हैदराबाद में जैव ईंटों से बनी भारत की पहली इमारत। और इक्विटास बैंक ने रानी रामपाल और स्मृति मंधाना को बनाया है अपना ब्रांड एम्बेसडर। शैलेंद्र सिंह ने बेहलर कछुआ संरक्षण पुरस्कार जीता। और अब गारी, अब बारी है पिछले दिन का रिवीजन करने की, यानी कि कल हमने क्या-क्या पढ़ा था। क्या बात है, वीडियो एक बार और शेयर हो जाएगा तो मजा आ जाएगा, क्योंकि अभी भी कम लोग आए हैं, अच्छा नहीं लग रहा मुझे थोड़ा सा। 5 से लेकर 13 September के बीच ऑस्ट्रेलिया और भारतीय नौसेना के बीच कौन सा समुद्री युद्ध अभ्यास आयोजित किया जाएगा? तो ये है ऑसिंडेक्स। 20 September 2021 से भारतीय और नेपाल सेना के बीच कौन सा संयुक्त सैन्य अभ्यास आयोजित किया जाएगा? तो 20 September से भारत और नेपाल की सेना के बीच में सूर्य किरण का आयोजन किया जाने वाला है। हाल ही में जारी टाइम्स वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2022 में कौन सा विश्वविद्यालय शीर्ष पर रहा? तो इस बार रैंकिंग में शीर्ष पर रहा है ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी।
असम के समग्र शिक्षा अभियान के लिए ब्रांड एम्बेसडर के रूप में किसे शामिल किया गया है? तो ब्रांड एम्बेसडर के रूप में शामिल की गई है, ये ब्रांड एम्बेसडर बनाई गई हैं लवलीना बोरगोहेन। लवलीना बोरगोहेन ने टोक्यो ओलंपिक में आपका कांस्य पदक जीता था मुक्केबाजी की श्रेणी में। ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के मामले में देश में उत्तर प्रदेश कौन से नंबर पर है? देश में उत्तर प्रदेश जो है वो दूसरे नंबर पर है, जबकि पहले नंबर पर आपका आंध्र प्रदेश है, जहां पर बिजनेस करना ज्यादा आसान है। डूरंड कप का 130वां संस्करण 5 सितंबर से शुरू हुआ, यह किस खेल से संबंधित है? तो डूरंड कप जो है ये विश्व का तीसरा सबसे पुराना फुटबॉल टूर्नामेंट है और एशिया का सबसे पुराना फुटबॉल टूर्नामेंट है। ये अभी हाल ही में इसका 130वां संस्करण हो रहा है। 16 टीमें इसमें भाग लेती हैं, फुटबॉल का संबंधित है। हाल ही में किस भारतीय सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रम ने ग्लोबल एटीडी सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार यानी ग्लोबल एटीडी बेस्ट पुरस्कार जीता है? तो यह है हमें डिस्ट्रीब्यूट करने वाली, बिजली डिस्ट्रीब्यूट करने वाली कंपनी पावर ग्रिड। सितंबर 2021 में प्लास्टिक समझौता लॉन्च करने वाला देश का कौन सा देश पहला एशियाई देश बन गया है? सितंबर 2021 में प्लास्टिक समझौता लॉन्च करने वाला पहला एशियाई देश जो है वो बना है भारत। प्लास्टिक समझौता हमने लॉन्च कर दिया है, यानी कि किसी भी तरह से अब हम क्या करेंगे कि जो भी हम प्लास्टिक यूज करेंगे वो लगभग 100% यूजेबल होगी, रीयूजेबल होगी। कौन सा भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान ई कचरा प्रबंधन के लिए एक मॉडल विकसित कर रहा है? तो ये है आईआईटी मद्रास। आईआईटी मद्रास जो है ई कचरा प्रबंधन के लिए एक मॉडल बना रहा है। इसके अलावा एक और आईआईटी है जहां पर स्थित एक कंपनी ने वहां पर वायु शोधक यू ब्रीथ लाइफ नाम का एक एयर प्यूरिफायर डेवलप किया है। तो ये है आईआईटी रोपड़, ये है आईआईटी रोपड़। गुजरात सरकार ने अभी हाल ही में 1000 करोड़ रुपए की लागत से कौन सी परियोजना शुरू करने की बात की है? तो वतन प्रेम योजना जो है ये गुजरात सरकार द्वारा लागू की जा रही है। कहां पे लागू जा रही है? गुजरात सरकार द्वारा, ठीक है। वतन प्रेम योजना, एनआरआई जो है वो पैसा देंगे। थोड़ा सा इसका फॉर्मेट चेंज हो गया है, अब 60-40 कर दिया, पहले 50-50 होता था, मतलब 50% एनआरआई देता था, 50% गवर्नमेंट देती थी। हाल ही में किस केंद्र शासित प्रदेश ने महिला स्वयं सहायता समूह के लिए साथ नाम का एक कार्यक्रम शुरू किया है? साथ नाम का जो ये कार्यक्रम है ये आपका जम्मू कश्मीर में शुरू किया गया है। जम्मू कश्मीर के वर्तमान समय में आपके उपराज्यपाल कौन है? आपके मनोज कुमार सिन्हा। हाल ही में डच ग्रैंड प्रिक्स 2021 का खिताब किसने जीत लिया है? तो डच ग्रैंड प्रिक्स 2021 का खिताब जी जो है वो जीता है आ, मैक्स वर्स्टापेन ने। अब बारी है आज के Current Affairs की। आज के Current Affairs में क्या क्या है जानेंगे जरूर। सबसे पहला है international day of clean air for blue sky, ये प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो दोस्तों ये प्रतिवर्ष आपका 7 सितंबर को मनाया जाता है। 7 सितंबर को हर साल international day clean air for blue skies मनाया जाता है, क्योंकि अगर आसमान साफ होगा तो आपको आसमान जो है वो नीला दिखाई देता है। तो ये वायु प्रदूषण को रोकने के लिए और वायु गुणवत्ता में सुधार करने के लिए हर साल संयुक्त राष्ट्र द्वारा 7 सितंबर को International day of clean air for blue skies मनाया जाता है। इस बार इसकी जो थीम रही है वो है हेल्दी एयर हेल्दी प्लैनेट, यानी कि स्वस्थ वायु और स्वस्थ ग्रह, स्वस्थ वायु और स्वस्थ ग्रह। आइए एक नजर डाल लेते हैं कि कौन-कौन से डे जो हैं वो आपके लिए September में इंपॉर्टेंट रहेंगे। यहाँ पे जुलाई नहीं, यहाँ पे September कर लें कि आपके September में कौन-कौन से डे ऐसे हैं जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। जैसे कि विश्व नारियल दिवस, ये इंपॉर्टेंट डे है, ये आपका प्रतिवर्ष 2 September को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 2 September को। इसके अलावा टीचर्स डे अभी हमने हाल ही में मनाया, तो नेशनल टीचर डे जो है वो हर साल 5 September को मनाया जाता है, जबकि इंटरनेशनल टीचर डे जो है यानी अंतरराष्ट्रीय शिक्षक दिवस जो है वो 5 अक्टूबर को मनाया जाता है। तो याद रखेंगे, कंफ्यूज नहीं होंगे। इंटरनेशनल लिटरेसी डे, अंतरराष्ट्रीय साक्षरता दिवस, अंतरराष्ट्रीय साक्षरता दिवस मनाया जा रहा है आज 8 September को। हर साल अंतरराष्ट्रीय साक्षरता दिवस मनाया जा रहा है। कुछ लोग नाराज हो जाते हैं कि सर आप इसको इंग्लिश में क्यों लिखते हो। देखो मैं बोल तो देता हूं ना हिंदी में, तो आपको समझ में आ जाएगा, इससे आपकी हिंदी और अंग्रेजी दोनों मजबूत हो जाएगी। हिंदी दिवस, विश्व हिंदी दिवस, हिंदी दिवस जो है ये हर साल 14 September को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 14 September को। इंजीनियर डे यानी कि इंजीनियर डे जो है ये इंडिया में मनाया जाता है 15 September को। कब मनाया जाता है? 15 September को, एम विश्वेश्वरैया की जन्मतिथि पर। इंटरनेशनल डे ऑफ डेमोक्रेसी, लोकतंत्र के लिए अंतरराष्ट्रीय दिवस, लोकतंत्र के लिए अंतरराष्ट्रीय दिवस, ये प्रतिवर्ष ये भी आपका जो है वो 15 September को ही मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 15 September को मनाया जाता है। वर्ल्ड ओजोन डे कब मनाया जाता है? कुछ आइडिया लगा सकते हैं। वर्ल्ड ओजोन डे प्रतिवर्ष 16 September को मनाया जाता है, यानी कि जिस दिन आप इंजीनियर डे मनाएंगे उसके अगले दिन आप ये मनाएंगे। इंटरनेशनल डे ऑफ पीस यानी कि शांति के लिए अंतरराष्ट्रीय दिवस काफी इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। ये आपका 21 September को मनाया जाता है, 21 September को। 21 September को वर्ल्ड अल्जाइमर डे भी मनाया जाता है। 21 September को वर्ल्ड अल्जाइमर डे भी मनाया जाता है। विश्व नदी दिवस, वर्ल्ड रिवर्स डे, विश्व नदी दिवस हर साल 26 September को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 26 September को। और विश्व हृदय दिवस, विश्व हृदय दिवस जो है ये प्रत्येक वर्ष आपका 29 September को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 29 September को। इसके अलावा एक और डे है इंटरनेशनल टूरिज्म डे, अंतरराष्ट्रीय पर्यटन दिवस, ये भी एक इंपॉर्टेंट डे है September का, इसको भी देख लीजिए। इंटरनेशनल टूरिज्म डे जो है ये प्रतिवर्ष 27 September को मनाया जाता है। सारे के सारे जो डेज हैं वो आपके पास एक प्रॉपर फॉर्मेट में लिखे हुए हैं। एक बार फिर से कर लेते हैं। नारियल खाओ दो को, नारियल खाओ दो को, पढ़ने जाओ पांच को, लिटरेसी पढ़ लिख कर तैयार हो आठ को। तो दो पांच आठ याद रखिएगा, कोकोनट टीचर लिटरेसी, तीन आज याद कर लीजिए। और अगर आप चाहें तो हिंदी भी कर लीजिए। हिंदी देखो, हिंदी पढ़ोगे तो इंजीनियर बनोगे, चौदह को हिंदी पढ़ोगे तो पंद्रह को इंजीनियर बनोगे। ऐसा छोटा छोटा सा बकवास सा कुछ भी आप अपने दिमाग में बिठा ले।
ताकि ये सीक्वेंस में कनेक्ट हो। कई लोग कहते हैं सर डेज याद नहीं होते, बिल्कुल नहीं याद होंगे अगर आप इसे फुटकर में पढ़ेंगे, यानी अगर आप इसे तोड़ तोड़ के पढ़ेंगे कि एक दिन याद कर लिया फिर दूसरा याद कर लिया तो नहीं याद होंगे। लेकिन अगर आप इसे सीक्वेंस में याद करेंगे कि यार September में शुरुआत होती है कोकोनट से, कोकोनट कब मनाते हैं, दो को मनाते हैं। फिर उसके बाद आता है टीचर डे, टीचर डे कब मनाते हैं, पांच को मनाते हैं। टीचर के बाद क्या बताया गया था, टीचर के बाद बताया गया था लिटरेसी, साक्षरता, टीचर पढ़ाता है हमें तो साक्षरता आती है पढ़ना, तो वो आठ को मनाया जाता है। इस तरीके से आप रिलेट करेंगे, आधे घंटे के अंदर आप किसी भी महीने के सभी दिन याद कर लेंगे, केवल इंपॉर्टेंट नहीं, आप सभी दिन याद कर लेंगे। रिलेट करना बहुत जरूरी है क्योंकि हमारा जो दिमाग है वो सीक्वेंस याद कर सकता है, उस फुटकर चीजें नहीं याद कर पाता। एक चीज याद होगी तो उससे जुड़ती हुई दूसरी याद होगी, उससे जुड़, तो जब जब आप सीक्वेंस में याद करेंगे, that is ये मेमोरी, मेमोरी को शार्प करने की टेक्निक होती है कि किस तरीके से आप अपनी मेमोरी को शार्प कर सकते हैं। चीजों को सीक्वेंस में याद करें, अपने आप ही आपको याद हो जाएगा। तो जैसे आज September याद कर लोगे, प्रॉमिस करो, हाँ प्रॉमिस हो गया। चलो अब आते हैं खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय द्वारा खाद्य प्रसंस्करण सप्ताह कब मनाया जा रहा है। देखिए अगर हम बात करें हमारे यहाँ प्रोडक्शन की, खाने के बारे में प्रोडक्शन की बात करें तो 135 करोड़ की आबादी है और उतनी मतलब उतना दिक्कत नहीं है, खाना पीना सबको मिल जाता है। उत्पादन के मामले में अगर हम बात करें तो हम सिर्फ चाइना से पीछे हैं, चाहे वो हम वेजिटेबल के प्रोडक्शन में हो, चाहे हम किसी भी तरीके के खाने के प्रोडक्शन में हो, हम सिर्फ और सिर्फ चाइना से पीछे हैं, यानी कि विश्व के सभी देशों से आगे हैं। लेकिन अगर हम फूड प्रोसेसिंग की बात करें तो हमारे यहां मात्र दो परसेंट ऐसी अवस्थाएं हैं जहां पे फ्रूट को प्रोसेस किया जा सकता है। फूड प्रोसेस करने का मतलब यह हुआ कि जैसे मान लीजिए आपको आ, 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 जैसे डेयरी प्रोडक्ट कोई खाना है तो वो तो चलो प्रोसेस हो जाता है, फल से जुड़ा हुआ कोई प्रोडक्ट खाना है तो वो भी प्रोसेस आपको जूस वूस के फॉर्म में मिल जाएगा, अचार वचार के फॉर्म में मिल जाएगा। तो जैसे आप फूड प्रोसेसिंग का मतलब ये हुआ कि खाने को उसी रूप में ना लेना, जैसे सेब आप ऐसे भी खा सकते हैं और सेब का आपका एप्पल फिज भी, एप्पी फिज भी बनता है, कहते हैं कि सेब का बनता है, मुझे नहीं लगता कि इतना सेब डालते होंगे क्योंकि दस रुपया में जितना मिलता है उतना तो सेब अस्सी रुपया किलो चल रहा है, तो वैसा नहीं होगा, कुछ केमिकल जरूर डाल रहे हैं उसमें, बाकी मैं देखूंगा आज की क्या कैमरा, केमिकल डाल रहे हैं। तो होता क्या है कि फ्रूट को प्रोसेस करने के मामले में हम काफी पीछे हैं, तो इसको आगे बढ़ाने के लिए, क्योंकि जब फूड प्रोसेस होगा तो इंडस्ट्री लगेगी, इंडस्ट्री लगेगी तो धीरे धीरे आगे बढ़ेंगे। अच्छा, अभी हाल ही में देश का पहला फ्रूट प्रोसेसिंग सेंटर कहां पर खोला गया? अभी हाल ही में खोला गया है। फिलहाल हम बात कर रहे हैं इस सप्ताह की, तो 6 से लेकर 12 September के दौरान फूड प्रोसेसिंग वीक मनाया जा रहा है ताकि फ्रूट प्रोसेसिंग के बारे में लोगों में जागरूकता फैलाई जा सके। दो प्रश्न याद रखिएगा, कब मनाया गया है? 6 से लेकर 12 September तक। किस मंत्रालय ने मनाया है? तो खाद्य प्रसंस्करण उद्योग ने मनाया है। अब जरा फटाक से बता दीजिए, खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय के मंत्री कौन है?
के मंत्री कौन है बताइए? हाँ, टेन परसेंट एप्पल जूस होता है, चालीस रुपया मिलता है तुम्हारे यहाँ, ऐसा कौन सा बड़ा वाला मिलता होगा, एक दिन मिलाई पिलाई दो बस, हमेशा बस यही करना कि हमको खिला दो हमको पिला दो, कभी हमारे बारे में भी सोच लिया करो, हमें भी खिला पिला दिया करो। हमेशा अपने ही बारे में सोचते रहना कि चलो सर सुबह सुबह उठे हैं, चलो एक कप चाय पिला दे उनको, ना हमें एप्पी फिज पिला दो, पिला दूंगा। खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय ने 6 से 12 September 2021 तक खाद्य प्रसंस्करण वीक मना रहा है। इसके तहत मंत्रालय विभिन्न कार्यक्रम आयोजित करेगा। दमोह मध्य प्रदेश चर्चा में रहेगा। दमोह मध्य प्रदेश में वहां पर एक टोमेटो प्रोसेसिंग सेंटर पर, टोमेटो प्रोसेसिंग पर एक वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट के तहत वहां पर एक वेबिनार आयोजित किया है। दमोह में क्यों किया गया है कि मध्य प्रदेश का जो दमोह है ये टोमेटो प्रोडक्शन के लिए काफी प्रसिद्ध है। किसके लिए प्रसिद्ध है? Tomato production. अब टोमेटो अगर आप खा लें तो ठीक है, लेकिन अगर आप केचप खा लें तो ये फूड प्रोसेस हो गया। केचप खाते हो ना, टोमेटो केचप जी, बहुत बढ़िया, क्या बात है। अरविंद कुमार यादव, क्या बात है, बहुत बढ़िया। Pashupati Nath Paras, correct answer. Food processing minister वर्तमान समय में जो है वो है पशुपति नाथ पारस। आपको याद होगा एक बार बिल आया था, वो तीन का कृषि कानून आए थे, अब उसके लिए फिर से धरना वरना होने जा रहा है। तो हुआ क्या था उसके लिए उस टाइम हर, हरसिमरत कौर बादल जी थी, वो उन्होंने फिर वहां पे इस्तीफा दे दिया था, याद आया आपको। तो यहां पर फ्रूट प्रोसेसिंग की बात की। अब बात मैंने पूछी थी कि पहला फ्रूट यानी फल प्रसंस्करण केंद्र कहां पर लगाया जा रहा है। पहला फल प्रसंस्करण केंद्र जो है वो केरला में लगाया जा रहा है। कहां पे लगाया जा रहा है? केरला में लगाया जा रहा है। अब बनता है थोड़ा सा स्टैटिक जीके का पार्ट। दिक्कत यह है कि जो प्रश्न पूछा जाता है फूड से वो ये पूछा जाता है कि सबसे ज्यादा प्रोडक्शन कहां होता है। तो पहले हम लोग आज स्टेट कर लेते हैं, फिर कभी फूड प्रोसेसिंग की बात आएगी तो हम लोग सब देश कर लेंगे। तो ये जो मैं आंकड़े आपको प्रस्तुत कर रहा हूं ये 2020 के आधार पर है, अभी 2021 के आंकड़े उपलब्ध नहीं है, तो कुछ के उपलब्ध है कुछ के नहीं उपलब्ध है। तो 2020 के आधार पर जिनके आंकड़े उपलब्ध है मैं आपको वो बताते जा रहा हूं कि कौन से राज्य जो है वो लार्जेस्ट प्रोड्यूसर रहे हैं। जैसे अगर आप वेजिटेबल प्रोडक्शन की बात करें तो इस वेजिटेबल प्रोडक्शन में इस साल जो सबसे ज्यादा वेजिटेबल प्रोडक्शन किया है यानी सब्जी उत्पादन किया है वो वेस्ट बंगाल ने किया है। दूसरे नंबर पे यूपी रहा है, वैसे हमारा यूपी जो है वो पहले नंबर पे रहा करता था। फ्रूट प्रोडक्शन के बारे में बात करें तो फ्रूट प्रोडक्शन के बारे में बात किया जाए तो आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश जो है वो सबसे ज्यादा फल उत्पादन करके ले गया है इस बार 2020 में। राइस उत्पादन की बात करें, राइस उत्पादन में अगर आप देखेंगे तो आपको यूपी मिलेगा, बट वेस्ट बंगाल का प्रोडक्शन सबसे ज्यादा रहा है, दूसरे नंबर पे यूपी रहा है। गेहूं के उत्पादन में अक्सर यूपी का नाम आता है, लेकिन पंजाब जो है वो इस बार बाजी मार ले गया है। पंजाब पहले स्थान पर है, यूपी दूसरे स्थान पर है। पल्सेज यानी दालों की बात की जाए तो ओवरऑल दालों के मामले में एमपी जो है वो पहले नंबर पर है, यानी मध्य प्रदेश जो है वो पहले नंबर पर है। मैजे, मैजे का मतलब होता है मक्का। मक्का की बात करें तो मक्का आपको सबसे ज्यादा देखने को मिलेगा एपी में यानी आंध्र प्रदेश में। ये सबसे जो मैं आपको लिख रहा हूं ये लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है।
ये सबसे ज्यादा लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है। पंजाब, यूपी, हरियाणा ये क्रम है। पंजाब, यूपी, हरियाणा ये क्रम है। मैं बता रहा हूं 2020 के आंकड़े हैं, कंफ्यूज मत होइएगा। आप जब पढ़ने जाएंगे तो हो सकता है आपको 2011 के भी आंकड़े मिल जाएं, तो उसको नहीं पढ़ना है, 2020 के हिसाब से पढ़ना है। ज्वार, ज्वार जो है इसके उत्पादन में महाराष्ट्र सबसे नंबर एक पर है। कौन नंबर एक पर इस साल है? महाराष्ट्र। ग्राउंड नट जिसे आप पीनट भी कहते हैं, यानी मूंगफली, मूंगफली के मामले में गुजरात जो है वो हमेशा से टॉप पर रहा है। गुजरात जो है वो हमेशा से टॉप पर रहा है। तमिलनाडु दूसरे नंबर पर आएगा। चाय के मुकाबले की बात की जाए तो चाय के मुकाबले में असम जो है वो पहले नंबर पर है, दूसरे नंबर पर केरल आ रहा है, असम के बाद केरल आ रहा है। शुगर केन, शुगर केन यानी गन्ना, गन्ने के मामले में यूपी का कोई तोड़ नहीं है। यूपी के बाद महाराष्ट्र का नंबर आता है जो गन्ना उत्पादन में अग्रणी है। बाजरा, बाजरा, बाजरा सबसे ज्यादा कहां होता है? कोई आइडिया लगाओ। बाजरा, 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 बाजरा जो है वो सबसे ज्यादा आपको गुजरात में मिलेगा। जूट प्रोडक्शन में वेस्ट बंगाल का कभी कोई टक्कर नहीं रहा। जूट प्रोडक्शन मतलब वेस्ट बंगाल, फिर उसके बाद आपको बिहार में मिलेगा जूट जिसे बोरा बनाया जाता है। ऑयल सीड यानी कि जो तेल होता है, तिलहन, तिलहन के मामले में यूपी जो है वो टॉप पर है, फिर उसके बाद बिहार है। ये सारे आंकड़े जो है वो 2020 के आधार पर है, अच्छे से पढ़ लेना। इनमें से एक भी, ठीक है, एक भी ऐसा नहीं है जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट ना हो। एक ना एक प्रश्न आपको आगे वाले वर्ष में कहीं ना कहीं देखने को मिल जाएगा। आगे चलते हैं। ये जो तस्वीर आप देख पा रहे हैं यह है नमिता गोखले। नमिता गोखले बहुत ही प्रसिद्ध लेखिका है और ये लखनऊ की रहने वाली है। इनको सातवें यामिन हजारिका पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। सर ये यामिन हजारिका कौन है? यामिन हजारिका की अगर बात करें तो पूर्वोत्तर राज्य से आने वाली पहली डानापिस, डी ए एन पिस, डानिपिस, डानिपिस का मतलब है Delhi Andaman Nicobar island police service. इस पुलिस सर्विस में अधिकारी बनने वाली पहली महिला थी। तो पूर्वोत्तर भारत से आने वाली पहली भारतीय महिला जो किसी पुलिस सर्विस में अधिकारी बनी, उनका नाम था यामिन हजारिका। तो यामिन हजारिका के नाम पर जो भी महिलाएं, जो भी महिलाएं महिलाओं के उत्थान के लिए काम करती हैं या किसी तरीके से उनके लिए कल्याण के लिए काम करती हैं, उनको हर साल यामिन हजारिका पुरस्कार दिया जाता है। तो यामिन हजारिका पुरस्कार का कौन सा संस्करण है? सातवां। किसको मिला है? नमिता गोखले को मिला है। नमिता गोखले को मिला है। अब आपके दिल में आ रहा होगा सर बाकी ऑप्शन भी अगर आप बता देते तो आप सोने पर सुहागा हो जाता। तो सोने पर सुहागा होगा, मैं बताता हूं। सुमिता मित्रा बता सकते हैं, यूरोपियन इनोवेटर अवार्ड, कौन सा अवार्ड मिला इनको अभी हाल ही में? European innovator award, European innovator award. ये क्यों मिला? दंत चिकित्सक है, दांत की फिलिंग की खोज की थी, पढ़ा चुका हूं, ठीक है। Nongmaibam Bala Devi, A I F F footballer of the year, female footballer of the year, A I F F All India football federation के अध्यक्ष वर्तमान समय में कौन है? Praful Patel. All India football federation के चेयरमैन कौन है? प्रफुल्ल पटेल। तो नंगोगाम न, नगन बोम नंगोम बाला देवी को मिला है फुटबॉलर ऑफ द ईयर का पुरस्कार, महिला फुटबॉलर ऑफ द ईयर का पुरस्कार, महिला फुटबॉलर ऑफ द ईयर का पुरस्कार। गीता मित्तल, गीता मित्तल कौन है? ये जम्मू कश्मीर की मुख्य न्यायाधीश रही थी, अब पंकज मित्तल है। तो गीता मित्तल को airline patch global award, airline patch global award, ये अवार्ड जस्टिस की कैटेगरी में दिया जाता है, airline patch global award. Sir अगर आप पिछले महीने के Current Affairs में जितने अवार्ड आए हैं वो भी आप करा देते तो मजा आ जाता। अरे आपको मजा ही आएगा, हम आपको यहां पर मजा ही देने आते हैं, पढ़ाते पढ़ाते आपको मजा देने आते हैं। तो फिलहाल नमिता गोखले को साथ में Yamin Hazarika women of substance award के प्राप्तकर्ता के रूप में चुना गया है। इनकी जो पहली पुस्तक थी वो थी पारो, तुम नहीं समझोगी पारो, है ना, ऐसा ही कुछ था ना, नहीं ये तो कुछ हो गया, तुम नहीं समझोगी अंजलि, कुछ कुछ होता है, नहीं डायलॉग क्या था, अच्छा ठीक है चलो पारो, अच्छा पारो देवदास में थी। तो वर्ष 2015 से यह पुरस्कार दिया जा रहा है, जो 1977 में दिल्ली और केंद्र शासित प्रदेशों की जो पुलिस अधिकारी, पहली पुलिस अधिकारी थी, पूर्वोत्तर राज्य से आती हैं, उनका नाम क्या था, यामिन हजारिका, उनके नाम पर यह पुरस्कार दिया जाता है। अब इनकी पुस्तकों की बात कर लेते हैं, नमिता गोखले की बात करें तो इनकी पुस्तकों की बात कर लेते हैं। इनकी जो सबसे लेटेस्ट पुस्तक है 2020 में आई है, वो है जयपुर जर्नल, हो सकता है पूछ लिया जाए। जो सबसे प्रसिद्ध पुस्तक इनकी रही है वो है माउंटेन इकोज, जिसको काफी ज्यादा प्रसिद्धि प्राप्त हुई थी। पहली पुस्तक इनकी जो थी वो पारो थी। बाकी बुक जो है वो है the book of shadow, Paro 1984 में लिखी थी, थिंग्स लीव बिहाइंड 2016 में आई, in search of Sita, revisit the Himalayan story, a Himalayan story, puffin Mahamatra, Mahabharata और फाइंडिंग राधा, ये पुस्तक भी काफी चर्चा में रही थी। गॉड्स ग्रेव एंड ग्रैंड, तो ये आपके पुस्तक हैं जो आपको चर्चा में रखने हैं। दो पुस्तकें याद रखिएगा, माउंटेन इको किसकी है और जयपुर जर्नल किसकी है, तो नमिता गोखले की है। अभी हाल ही में जो अवार्ड दिए गए उनमें से कल ही हमने पढ़ा ATD best award, ATD best award, तो ये जो था ये किसको गया है, ये पावर ग्रिड को दिया गया है। ये किसको दिया गया, ये पावर ग्रिड को दिया गया। Bird photographer of the year, bird photographer, word नहीं है, करेक्ट नहीं है, ये करेक्ट है, मतलब ये करेक्ट है, बर्ड ही, चिड़िया की एक फोटो ली गई है, उसका नाम रखा गया है ब्लॉक्ड, उस फोटो का नाम क्या रखा गया है, ब्लॉक्ड, तो चिड़िया की फोटो ली गई है और ये इस बार गया है एल जेंड्रो प्रीटो को। किसको गया है, एल जेंड्रो प्रीटो को, एल जेंड्रो प्रीटो, एल जेंड्रो प्रीटो, लुक दो, एल जेंड्रो प्रीटो को, एल जेंड्रो प्रीटो को भैया भाई गया है। रेमन मैग्सेसे पुरस्कार कितने लोगों को गया? पांच लोगों को गया, एक संस्था को गया, जिसमें से मोहम्मद अमजद साकिब, जिसमें से मोहम्मद अमजद साकिब, ये जो है ये पाकिस्तान से, इनका नाम जरूर याद रखिएगा क्योंकि पड़ोसी देश के हैं। अच्छा, एक बांग्लादेश से भी किसी को गया है, उनका नाम बता पाएंगे? बांग्लादेश से भी एक व्यक्ति हैं जिनको रेमन मैग्सेसे पुरस्कार दिया गया है। व्यक्ति क्या मतलब महिला है, उनका नाम है फिरदौसी, फिरदौसी कादरी। उनका नाम क्या है? फिरदौसी कादरी, जिनको रेमन मैग्सेसे पुरस्कार दिया गया है। ये कहां से हैं? ये बांग्लादेश हैं। ये सारे वो अवार्ड हैं जो पिछले महीने के दौरान चर्चा में थे। नेशनल यूथ अवार्ड, राष्ट्रीय युवा पुरस्कार रामनाथ कोविंद द्वारा मोहम्मद आजम जी को दिया गया, मोहम्मद आजम को दिया गया। यूएस कांग्रेसियन मेडल महात्मा गांधी को, महात्मा गांधी को किसको गया? महात्मा गांधी जी को मरणोपरांत ये पुरस्कार दिया गया। यूएस सरकार द्वारा यानी कि यूनाइटेड स्टेट अमेरिका द्वारा दिया जाने वाला सर्वोच्च मेडल। अशोक चक्र की घोषणा अभी हाल ही में की गई। बाबूराम मरणोपरांत ये पुरस्कार इनको दिया गया है, अशोक चक्र बाबूराम को। ये एएसआई थे जम्मू एंड कश्मीर पुलिस में। कीर्ति चक्र से सम्मानित किए गए अल्ताफ हुसैन भट्ट, इनको भी ये पुरस्कार मरणोपरांत दिया गया है, अल्ताफ हुसैन भट्ट। ये बिल्कुल सारे इंपॉर्टेंट है। लोकमान्य तिलक अवार्ड साइरस पूनावाला को, साइरस पूनावाला को। साइरस पूनावाला कौन है? सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के संस्थापक है। अब उनका लड़का जो है वो संभाल रहा है अदार पूनावाला। भैया शेयर वेयर करिए, और ऐसे ऐसे चलेगा नहीं काम, हम पहले ही बता दे रहे हैं, ऐसे काम चलेगा नहीं, बिल्कुल नहीं चलेगा। टोक्यो पैरालंपिक के समापन समारोह में ये नहीं कि अपन अपन पढ़ लो, हमारा कुछ देखा ही नहीं रहो, हमारा भी कुछ देखो। टोक्यो पैरालंपिक के समापन समारोह में ध्वजवाहक के रूप में भारतीय दल का नेतृत्व किसने किया? अवनी लेखरा। अवनी लेखारा ने यहां पर दो पदक जीते हैं। कौन सा जीता है? गोल्ड मेडल जीता है और एक ब्रॉन्ज मेडल जीता है। अकेली महिला खिलाड़ी या अकेली खिलाड़ी है जिन्होंने एक ही ओलंपिक में दो पदक जीते। मरियप्पन थंगावेलु का संबंध किससे है? मरियप्पन थंगावेलु का संबंध जो है वो हाई जंप से है। बजरंग पुनिया कुश्ती से है। टेकचंद जो है इन्होंने भारतीय पैरालिंपिक ध्वजवाहक का कार्य किया था। पहले मरियप्पन थंगावेलु करने वाले थे, बट वो कोविड नाइनटीन का शिकार हो गए थे, मतलब संक्रमण में नहीं आए थे लेकिन आसपास आ गए थे। तो भारतीय निशानेबाज अवनी लेखारा ने टोक्यो पैरालिंपिक के समापन समारोह में ध्वजवाहक के रूप में भारतीय टुकड़ी का जो है वो नेतृत्व किया है। उन्होंने पैरालिंपिक खेलों में स्वर्ण और कांस्य पदक जीते हैं। टेबल की अगर हम लोग बात करें, सॉरी, इस बार चौवन पैरा एथलीटों ने भारत में भाग लिया था। नौ खेल विधाओं में भारत ने पैरालिंपिक में भाग लिया था। बैडमिंटन और टाइक्वांडो ने टोक्यो में इस बार शुरुआत की थी और इन दोनों में भारत ने इसमें प्रतिनिधित्व किया है। टेबल की बात करें तो इस टेबल में चाइना जो है वो टॉप पर रहा है, जिसने कुल दो सौ सात मेडल जीते हैं। भारत को इसमें सर्वाधिक इस बार उन्नीस मेडल मिले हैं और भारत ने अपना स्थान चौबीसवें स्थान पर समाप्त किया, जहां पे पांच गोल्ड हैं, आठ सिल्वर हैं और छह आपके पास ब्रॉन्ज मेडल हैं। कुल मिलाकर उन्नीस मेडल जो है वो टोक्यो पैरालंपिक में भारत को प्राप्त हुए हैं। टोक्यो पैरालंपिक का जो मस्कट था उसको याद रखिएगा, इसका मस्कट जो था वो सोमाइटी था। इसका मस्कट क्या था? सोमाइटी था। जी जी हाँ जी। टोक्यो पैरालंपिक में दो बार मेडल जीतने वाली भारतीय महिला पीवी सिंधु, क्या बता रहे हो भाई? पीवी सिंधु क्यों नाम ले लिया? अवनी लेखारा एक ही ओलंपिक में दो पदक जीतने वाली। अब वो ओलंपिक और पैरालंपिक दोनों मिला ले उसको तो भी वही अकेले हैं। अभी हाल ही में अप्रूवल ट्रैकर मॉर्निंग कंसल्ट एक संस्था है, उन्होंने बताया कि विश्व के सर्वाधिक लोकप्रिय नेता कौन है, तो नरेंद्र मोदी जी जो हैं उन्होंने झंडे गाड़ दिए और वो विश्व के सर्वाधिक लोकप्रिय नेता के रूप में सबसे ज्यादा रेटिंग पाए हैं। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एक बार फिर से विश्व के सबसे लोकप्रिय नेता बन गए हैं। उनकी रेटिंग जो है वो सत्तर प्रतिशत के साथ है, वो सबसे आगे है। दूसरे नंबर पर मैक्सिकन राष्ट्रपति आंद्रे मैनुअल लोपेज एब्राडोर जो है, आंद्रे मैनुअल लोपेज एब्राडोर जो है वो सेकंड नंबर पर हैं, जबकि Italian prime minister Mario Draghi जो हैं वो तीसरे नंबर पर हैं पीएम मोदी के बाद। जर्मन चांसलर एंजेला मॉर्केल जो है वो चौथे नंबर पर हैं, जो बाइडन जो हैं वो पांचवें नंबर पर चल रहे हैं ग्लोबल लीडर की सूची में। तो सबसे लोकप्रिय नेता कौन बने हैं? हमारे नरेंद्र मोदी जी बने हैं। क्या आप मुझे बता सकते हैं नरेंद्र मोदी जी कौन से नंबर के प्रधानमंत्री हैं? बहुत आसान प्रश्न है। दिन भर नरेंद्र मोदी नरेंद्र मोदी होता रहता है, कभी गरियाने के मामले में, कभी तारीफ करने के मामले में। भाई जो पसंद करते हैं वो तारीफ करते हैं, जो नहीं पसंद करते हैं वो उल्टा सीधा बोलते हैं। तो भी लेकिन फिर भी ये नहीं जानते होंगे कि देश के कौन से नंबर के जो मोदी जी हैं वो कौन से नंबर के प्रधानमंत्री हैं, है ना। ये देश का दुर्भाग्य है, मतलब पता कुछ नहीं है लेकिन मोदी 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 ऐसा, मोदी वैसा, मोदी ऐसा। फिलहाल अपने अपने विचार हैं सबके। आगे चलते हैं, आपको लेकर के चलते हैं जी, ठीक है। पैरालंपिक के शुरुआत में जो था वो टेकचंद जी थे चौदह नवंबर के। अगर आज 200 लाइव नहीं हुए तो कल से Current Affairs में इतना डिटेल नहीं डालूंगा। आज तो 200 लाइव चाहिए, तुम्हें जो चाहिए मैं दूंगा, मुझे चाहिए तुम दो, होगा बराबर। अब बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न पे जा रहे हैं। भारत का पहला डुगोंग संरक्षण रिजर्व स्थापित करने वाला राज्य कौन सा है? डुगोंग ये क्या है? मैं तस्वीर आपको दिखाता हूं, आप गौर से देख लीजिए। मैं इसको आपको जूम भी कर देता हूं ताकि आप देख सकें कि डुगोंग क्या है। ये इसे बोला जाता है सी काउ। बहुत ही सीधा सा जानवर है, लेकिन अब ये विलुप्ति की, विलुप्त की कगार पर पहुंच गया है, तो इसके संरक्षण के प्रयास किए जा रहे हैं। ये आपको वैसे तो कई जगह मिलेगा, लेकिन अभी मुख्यतः अगर इसकी सर्वाधिक जनसंख्या मिलेगी तो वो आपको तमिलनाडु में मिलेगी। इसलिए तमिलनाडु ने डुगोंग संरक्षण रिजर्व स्थापित करने के लिए बात की है कि भैया हम एक डुगोंग संरक्षण रिजर्व जो है वो स्थापित करेंगे ताकि जो डुगोंग है उसको हम बचा सकें। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि ये जो डुगोंग है ये आपका क्या है, ये एक ऐसा जानवर है जो समुद्र में रहता है और इसका साइंटिफिक नेम आप जरूर याद रखिए। कभी भी किसी जानवर की चर्चा हो तो मैं अगर बताना भूल भी जाऊं तो आप गूगल से सर्च करके उसका साइंटिफिक नेम जरूर पढ़ लीजिए। डुगोंग डुगोन जो है वो इसका क्या है, वो इसका साइंटिफिक नेम है। डुगोंग डुगोन क्या है, वो इसका साइंटिफिक नेम है। तमिलनाडु सरकार ने दक्षिण पूर्वी तट पर पाक खाड़ी में भारत का पहला डुगोंग संरक्षण रिजर्व स्थापित करने की योजना बताई है। ये सी काऊ है और स्तनपाई है जो निवास स्थान के नुकसान के कारण बहुत ही विलुप्ति की कगार पर पहुंच गया है। 150 जो है लगभग तमिलनाडु के पाक खाड़ी और मन्नार की खाड़ी में पाए जाते हैं, जबकि भारत में अगर देखा जाए तो 200 से 250 है। अच्छा, यहां पर रिजर्व से एक बात मुझे याद आई, अभी हाल ही में कछुआ का एक रिहैब सेंटर बनाया गया था। कछुआ का अपनी तरीके का कछुआ का एक रिहैब सेंटर बनाया गया था। तो ये कछुआ रिहैब सेंटर कहां बनाया गया था बताओ। अच्छा, एक चीज और याद आई, डॉल्फिन रिसर्च सेंटर अभी डेवलप किया गया है। डॉल्फिन रिसर्च सेंटर अपनी तरह का पहला डॉल्फिन अनुसंधान केंद्र जो है वो डेवलप किया गया है। ये कहां पर डेवलप किया गया है? तो भाई टर्टल रिहैब सेंटर जो है ये आपका बनाया जा रहा था भागलपुर बिहार में। कहां पे बनाया जा रहा है? भागलपुर बिहार में, जहां पे कछुओं की प्रजाति को संरक्षित किया जाएगा। इसके अलावा डॉल्फिन रिसर्च सेंटर जो है आपका, ये आपका पटना में बनाया जा रहा है। कहां पे बनाया जा रहा है? पटना। पटना यूनिवर्सिटी में ही इसको डेवलप किया जा रहा है और पटना में ही ये है। तो फिलहाल तमिलनाडु सरकार ने दक्षिण राज्य के दक्षिण पूर्वी तट पर पाक खाड़ी में भारत का पहला डुगोंग संरक्षण रिजर्व बताया है। अच्छा, डुगोंग से एक और चीज याद आई कि टाइगर रिजर्व कितने हैं भारत में? अब भारत में कुल कितने टाइगर रिजर्व हैं? Number of tiger reserve in India. Bharat में अब कुल कितने टाइगर रिजर्व हो गए हैं? जब बताइए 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 बताइए, भारत में कुल कितने टाइगर रिजर्व हो गए हैं? भारत में अब कुल बावन टाइगर रिजर्व हैं। अभी बावनवां टाइगर रिजर्व कौन सा बना है? रामगढ़ विषधारी, रामगढ़ विषधारी टाइगर रिजर्व। ये है कहां रामगढ़ विषधारी? राजस्थान में है। कहां पर है भैया? राजस्थान में है। तो राजस्थान का रामगढ़ विषधारी जो है उसको बावनवां टाइगर रिजर्व घोषित किया गया है। डॉल्फिन वाला पटना में है। जी आपने बिल्कुल सही बताया और इस उत्तर के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। आगे चलते हैं, क्योंकि हमने तमिलनाडु की बात करी तो तमिलनाडु के बारे में बात करते हैं। तो तमिलनाडु में एक Current Affairs तो आप बिल्कुल याद रखिएगा कि देश का पहला डुगोंग संरक्षण रिजर्व कहां बनाया जा रहा है, वो आपका तमिलनाडु में बनाया जा रहा है। अभी तमिलनाडु में मिनिस्टर चेंज हुए तो उन्होंने नाइन मिनिस्ट्रीज के नाम बदल दिए। देश का पहला थ्री डी प्रिंटेड हाउस ये आईआईटी मद्रास ने डेवलप किया है, कैंपस में टी वास्त के नाम की कंपनी उसने। कौशल्या शंकर अभी चर्चा में नहीं, तमिलनाडु से बिलोंग करती हैं। इन्हें UN international women of courage award से सम्मानित किया गया।
भारत का पहला वेटलैंड कंजर्वेशन मैनेजमेंट सेंटर, यानी कि भारत का पहला आर्द्र भूमि संरक्षण प्रबंधन केंद्र, ये कहां पर बनाया जा रहा है? चेन्नई में बनाया जा रहा है। सेकेंड नेशनल वाटर अवार्ड यानी राष्ट्रीय जल पुरस्कारों में तमिलनाडु ने धूम मचा दिया, रंग जमा दिया। तमिलनाडु जो है वो टॉप पर रहा, महाराष्ट्र और राजस्थान ने टॉप पोजीशन पे, इसके बाद मतलब महाराष्ट्र और राजस्थान का नंबर है। सीएम जो पुराने पुराने वाले थे के पलानी स्वामी, उनको पॉल हैरिस सम्मान से सम्मानित किया गया था। इसके अलावा मयिलादुथुरई, मयिलादुथुरई जो है तमिलनाडु का अड़तीसवां डिस्ट्रिक्ट बना है। तमिलनाडु के ठुट्ठोकोडी में, तमिलनाडु के ठिट्टोकोडी में इसरो जो है वो अपना सेकंड लॉन्च पोर्ट तैयार कर रहा है। तमिलनाडु की बात करें तो जैसा कि आप देख सकते हैं तमिलनाडु यहां पर है और यहीं पर देश का सबसे बड़ा सबसे बड़ा परमाणु संयंत्र केंद्र बनाया जा रहा है। क्या आप मुझे बता सकते हैं कि जो देश का सबसे बड़ा परमाणु संयंत्र केंद्र है on the basis of production, उसका नाम क्या है? मैंने आपको यह बता दिया वो तमिलनाडु में है, उसका नाम बताइए मुझे आप, उसका नाम बताइए। जी जी ठीक है, आ गया है, हाँ जी, क्या भैया, हाँ जी हाँ जी। आगे फाउंडेड 1 नवंबर 1956 को तमिलनाडु पूर्ण राज्य का दर्जा पाया था। कुल डिस्ट्रिक्ट यहां मैलादिथुरई के बाद 38 हो गए हैं। स्टेट एनिमल जो है वो नीलगिरी तार है, ताहर बोलते हैं उसे। स्टेट डांस भरतनाट्यम जो है वो आपको तमिलनाडु में देखने को मिलेगा। स्टेट बर्ड एमराल्ड डव जो है वो स्टेट बर्ड है। स्टेट फ्लावर जो है वो ग्लोरिसा लिली है। स्टेट स्पोर्ट जो है वो कबड्डी है। स्टेट ट्री जो है वो पाम ट्री है, पाम का पेड़ जो है वो स्टेट ट्री है। कैपिटल चेन्नई है। सीएम जो है वो एम के स्टालिन है। गवर्नर जो है बनवारी लाल पुरोहित है। इनको अभी हाल ही में पंजाब और चंडीगढ़ का एक्स्ट्रा प्रभार दिया गया है। पंजाब और चंडीगढ़ का एक्स्ट्रा प्रभार दिया गया एज ए राज्यपाल। पहले सीएम थे पीएस कुमार स्वामी राजा, पहले गवर्नर थे कृष्ण कुमार सिंह जी। डांस हो गया भरतनाट्यम। लोकसभा में उनतालीस सीटें आपको देखने को मिलेंगी, राज्यसभा में अठारह सीटें। गुंडी, गल्फ ऑफ मन्नार, अनामलाई, मधुमलाई, मुकुर्ती, ऊटी, वेदांतगल जो है वो प्रमुख नेशनल पार्क यहां पर आपको देखने को मिलेंगे। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, ठीक है, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, हम्म बिल्कुल सही बता रहे हैं। कुडनाकुलम, कुडनाकुलम, जी जी जी, ऑलमोस्ट रहता है फेस्टिवल है ना, वो कंफ्यूज मत हो। आगे चलते हैं, एक इंपॉर्टेंट न्यूज है, थोड़ा सा न्यूज को समझ लेंगे तो ज्यादा दिन तक याद रहेगी। एलर्जी उत्पन्न करने वाले संभावित कारकों की पहचान करने वाला पहला पराग कैलेंडर किस राज्य ने प्राप्त किया है? पराग मतलब पॉलिनेशन, पॉलिनेशन का मतलब होता है कि जैसे बीज इधर से उधर चले जाते हैं उसको देखा जाता है। तो इस तरीके का पहला जो कैलेंडर है वो आपका चंडीगढ़ ने प्राप्त किया है। किसने प्राप्त किया है? चंडीगढ़ ने। सर ये क्या होता है, पॉलन कैलेंडर क्या होता है? देखिए मुझे चंडीगढ़ का तो नहीं मिला, लेकिन मुझे एक रेफरेंस मिल गया जर्मनी के कैलेंडर का। एक्चुअल में कौन सा फूल कब खिलेगा, कौन सा फूल कब खिलेगा उसका एक पर्टिकुलर समय होता है। तो यहां पर कई सारे फूलों के नाम लिखे हुए हैं और यहां पर उनके खिलने का पीक समय बताया गया है। ये अगर पहले खिल गया, ये बाद वाला समय हुआ। तो इस तरीके से किस तरीके कौन सा फूल कब खिलेगा, किससे पॉलिनेशन कब होगा, कब परागण होगा, कब जल्दी खिल रहा है, कब देर से खिल रहा है, तो इस तरीके का पॉलन कैलेंडर प्राप्त करने वाला चंडीगढ़ जो है वो पहला केंद्र शासित प्रदेश हो गया, या पहला राज्य आप उसे बोलना चाहें तो बोल सकते हैं। तो इससे क्या होगा, इससे ये पता चल जाएगा जैसे किसी को किसी पर्टिकुलर फूल से एलर्जी है या किसी परागकण से एलर्जी है, तो उसके बारे में एक प्राप्त एक जानकारी प्राप्त की जा सकती है कि हाँ ये फला फला महीने के दौरान ये ये फूल खिलते हैं, उसके बारे में पूरी जानकारी उन लोगों को प्राप्त हो सकती है जिनको किसी तरीके की कोई भी परेशानी है या किसी भी तरीके का उनको शोध कार्य करना है, तो उनको यहाँ पे जानकारी प्राप्त हो जाएगी। चंडीगढ़ के बारे में बात करें तो चंडीगढ़ में अभी हाल ही में देश का पहला एम्प्यूटी क्लिनिक खोला गया। एम्प्यूटी मतलब जहां पर अंग जो प्लास्टिक वाले होते हैं या आर्टिफिशियल नहीं होते हैं, आर्टिफिशियल अंग लगाए जाते हैं, तो वो जो है वो यहाँ पर खोला जा रहा है। तो चंडीगढ़ में अब अपना पहला पराग पोलन कैलेंडर है जो संभावित एलर्जी ट्रिगर की पहचान कर सकता है। तो देश का पहला पोलन कैलेंडर किसके पास है? चंडीगढ़। और देश का पहला पॉलिनेशन पार्क किसके पास है? उत्तराखंड के पास। उत्तराखंड में मुंशियारी में जो है वो देश का पहला पॉलिनेटर पार्क है। पॉलिनेटर पार्क देश का कहां पर है? आ, उत्तराखंड में। ठीक है, आगे चलते हैं। नाक बंद हो गई है, सांस नहीं ली जा रही, काहे भाई? जी जी मुझे पता है, ज्ञात है। सारा भाई अध्यापक वैज्ञानिक राष्ट्रीय मानद पुरस्कार, Sarabhai teacher scientist national honorary award किसको गया है? इस बार आनंद कुमार जी को गया है। ये कोई परिचय के मोहताज नहीं है, बहुत नाम है इनका, बिहार से आते हैं। तो सुपर थर्टी के संस्थापक और गणितज्ञ आनंद कुमार को राष्ट्रीय अध्यापक वैज्ञानिक परिषद द्वारा, यानी कि national council for teacher scientist द्वारा Sarabhai teacher scientist national honorary award से सम्मानित किया गया है, क्योंकि वो आईआईटी की कोचिंग वगैरह देते हैं और गरीब छात्रों को आगे लेकर के आए। अवार्ड के बारे में हम लोग काफी कुछ डिस्कस कर ही चुके हैं, तो सिर्फ इतना याद रखिएगा कि आनंद कुमार को अभी हाल ही में साराभाई अध्यापक वैज्ञानिक राष्ट्रीय मानद पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। किस आईआईटी ने कृषि कचरे से बनी जैव ईंटों से बनी भारत की पहली इमारत का उद्घाटन किया है? कृषि का जो कचरा होता है ना, जैसे ये भूसा वूसा हो गया, तो उससे जैव ईंट बनाई और उससे एक इमारत बना डाली, तो ये है आईआईटी मद्रास। ऐसी चीजें आईआईटी मद्रास में ही हो रही हैं, सॉरी आईआईटी हैदराबाद, माफी चाहूंगा, दिमाग में मद्रास था, आईआईटी हैदराबाद। आईआईटी बड़े कंफ्यूज करते हैं किस आईआईटी ने क्या किया। तो हैदराबाद में भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान यानी आईआईटी हैदराबाद ने कृषि कचरे से बनी जैव ईंटों से बनी भारत की पहली इमारत का उद्घाटन किया है। गर्मी को कम करने के लिए छत को पीवीसी सीट के ऊपर बायो ईंट से भी बनाया गया है। आईआईटी हैदराबाद ने इसे वेस्ट टू मनी यानी कि अपशिष्ट से धन, कचड़े से पैसा का एक आदर्श उदाहरण मानते हुए बढ़ावा देने के लिए कृषि मंत्रालय को एक प्रस्ताव देगा। तो अब ऐसा भी होगा कि भविष्य में हम ऐसे देख पाए कि भूसे भूसे की ईंट जो है वो हमें देखने को मिले।
अब बारी है अगली जानकारी की। इक्विटास स्मॉल फाइनेंस बैंक ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो रानी रामपाल और स्मृति मंधाना दोनों को ही अपना उन्होंने ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। इक्विटास फाइनेंशियल बैंक जो है, ब्रांड एम्बेसडर से प्रश्न आ रहे हैं, इसलिए ब्रांड एम्बेसडर अब मैंने इन्वॉल्व करना शुरू कर दिया है, परेशान ना हो। तो इक्विटास स्मॉल फाइनेंस बैंक ने भारतीय महिला हॉकी टीम की कप्तान रानी रामपाल और क्रिकेटर स्मृति मंधाना को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। इक्विटास स्मॉल फाइनेंशियल बैंक ने 5 सितंबर को बैंक की पांचवीं वर्षगांठ समारोह के अवसर पर महिलाओं के लिए बैंकिंग और उन्हें सतर्क बनाने के उद्देश्य से इन दोनों खिलाड़ियों को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। इक्विटास स्मॉल फाइनेंस बैंक जो है ये एक छोटा सा फाइनेंस बैंक है और फिलहाल प्राइवेट सेक्टर का है। तीन गंभीर रूप से लुप्त प्राय कछुओं की प्रजातियों को विलुप्त होने से बचाने के लिए बहलर कछुआ संरक्षण पुरस्कार किसने जीता है? तो बहलर कछुआ संरक्षण पुरस्कार जो है ये जीता है शैलेंद्र सिंह ने। ये किस लिए दिया जाता है? ये इसलिए दिया जाता है कि जो कछुओं के संरक्षण को करेंगे, जैसा नाम से ही क्लियर है कि कछुओं के संरक्षण करेंगे तो उनको ये पुरस्कार दिया जाएगा। तो ये किसको दिया गया है? ये आपको दिया गया, आ, ये किसको दिया गया? शैलेंद्र सिंह। तो शैलेंद्र सिंह ने तीन गंभीर रूप से लुप्त प्राय कछुओं की प्रजाति को विलुप्त होने से बचाने के लिए बहलर कछुआ संरक्षण पुरस्कार जीता है। Turtle survival alliance, IUCN SSC turtle, fresh water turtle expert group, turtle conservation और टर्टल कंजर्वेशन फंड जो थे ये इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जो मिलकर के ये अवार्ड देते हैं। भारत में कुल मिलाकर कछुए की 29 प्रजातियां पाई जाती हैं, जिसमें से नॉर्थन रिवर टेरोपिन काफी प्रमुख माना जाता है, बटागुर बसका बोला जाता है, सुंदरवन में संरक्षित किया जा रहा है। इसके अलावा अगर हम बात करें समुद्री कछुए की, तो भारत में ऑलिव रिडले टर्टल जो है वो हर साल आते हैं। कहां पर आते हैं? उड़ीसा के गाहिर माथा तट पर। ये हर साल कहां पर आते हैं? उड़ीसा के गाहिर माथा तट पर और रुसीकुल्या नदी के निधाने पर, रुसीकुल्या नदी के मुहाने पर ये लोग आते हैं और वहां पर नेस्टिंग करते हैं। वहां पे क्या कहते हैं? नेस्टिंग करते हैं। और इनकी नेस्टिंग को क्या बोला जाता है? इनकी नेस्टिंग को बोला जाता है अरिबेडा। अरिबेडा जो है वो इनकी नेस्टिंग को बोला जाता है और इस बार कई करोड़ कछुए जो है वो वहां पर उत्पन्न हुए हैं। अब बारी है आज के वन लाइनर की। International day of clean air for blue skies प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? ये हर साल 7 सितंबर को मनाया जाता है। खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय द्वारा खाद्य प्रसंस्करण सप्ताह कब मनाया जा रहा है? 6 से 12 सितंबर 2021 को। हाल ही में सातवें Yamin Hazarika women of substance award से किसे सम्मानित किया गया? नमिता गोखले को। टोक्यो पैरालंपिक समापन समारोह में भारतीय ध्वजवाहक कौन बनी? अवनी लेखारा। किस खेल से बिलोंग करती हैं? शूटिंग से। Global leader approval tracker monitoring consult के अनुसार विश्व के 13 नेताओं में किसकी अनुमोदन रेटिंग सबसे ज्यादा है? नरेंद्र मोदी। भारत का पहला डुगोंग संरक्षण रिजर्व स्थापित करने वाला राज्य कौन सा है? तमिलनाडु। तमिलनाडु के राज्यपाल बनवारी लाल पुरोहित। एलर्जी उत्पन्न करने वाले संभावित कारकों की पहचान करने वाला पहला पराग कैलेंडर किस राज्य ने बनाया है? चंडीगढ़ ने। साराभाई अध्यापक वैज्ञानिक राष्ट्रीय मानद पुरस्कार 2021 से किसे सम्मानित किया जाएगा? आनंद कुमार को।
किस आईआईटी ने कृषि कचरे से जैव ईंटों से बनी भारत की पहली इमारत का उद्घाटन किया? IIT Hyderabad. Equitas financial bank ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? रानी रामपाल और स्मृति मंधाना को। रानी रामपाल को इस बार का राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार दिया गया था। तीन गंभीर रूप से लुप्त प्राय कछुओं की प्रजाति से विलुप्त होने से बचाने के लिए बेहलर कछुआ संरक्षण पुरस्कार किसने जीता है? तो वो है शैलेंद्र सिंह। आप लोग सोचते होंगे कि सर किसी न्यूज को आप काफी एक्सप्लेन करते हो, किसी न्यूज को आप कम एक्सप्लेन करते हो। बेस, बेसिस और इंपॉर्टेंस, अगर मुझे लगता है ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इससे ये प्रश्न बन सकते हैं, तो मैं उसको ज्यादा एक्सप्लेन करता हूं ताकि आपका समय मैं इसी तरीके से कॉस्ट कटिंग कर पाऊंगा। अदरवाइज आपका भी Current Affairs, अगर मैं सारी न्यूज को प्रॉपरली बहुत ज्यादा एक्सप्लेन करूंगा, मुझे लगता है बस इसमें से ये पूछा जाने लायक है तो मैं सिर्फ उतना ही आपको बताता हूं। बाकी आप पढ़ने के लिए स्वतंत्र है, जितना चाहे उतना पढ़ें। अब बारी है, कल मैंने आपसे एक प्रश्न पूछा था, तो निम्नलिखित राजाओं में से किसने एलोरा के कैलाशनाथ मंदिर का निर्माण करवाया था? तो दो उत्तर मुझे काफी अच्छे प्राप्त हुए। कैलाश मंदिर राष्ट्रकूट वंश के नरेन कृष्ण प्रथम, जो सात सौ सत्तावन से सात सौ तिरासी ईस्वी में इसको निर्मित कराया गया था। यह एलोरा औरंगाबाद जिले में है। गोपाल पाल, thank you. दूसरा है पार्थ प्रतिम। पार्थ प्रतिम कहते हैं कि सर कैलाश टेम्पल जो है ये सोलहवां गुफा है and it one of the thirty two cave, यानी ये बत्तीस गुफाओं में से एक है जो आपके एलोरा गुफाओं में से बत्तीस, एलोरा में बत्तीस गुफाएं हैं, उनमें से ये एक है और सोलहवीं गुफा है। इसको आठवीं सदी के राष्ट्रकूट राजा कृष्ण वन प्रथम ने, यानी कि इस कृष्ण वन ने बनाया था, कृष्ण वन या नरेश कृष्ण प्रथम ने बनाया था। सात सौ छप्पन से लेकर सात सौ तिहत्तर एडी तक इनका काल माना जाता है। तो अलग अलग जगह से डेटा उठाया होगा, इस वजह से चेंजेस है। लोकेशन जो है इसकी औरंगाबाद महाराष्ट्र में है। ये कहां पर है? औरंगाबाद महाराष्ट्र में है। अगला प्रश्न, आज का प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा सिल्वीकल्चर के अर्थ के सबसे करीब है? सिल्वीकल्चर के अर्थ के सबसे करीब है। सिल्वीकल्चर का मतलब क्या होता है? रेशम कीटों की खेती, कपड़ा फसलों की खेती, या वन विकास, या लकड़ी की खेती। यह प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है और पूछा जा सकता है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही रखते हैं और उम्मीद करते हैं कि आपको Current Affairs पसंद आया होगा। वीडियो के लाइक का टारगेट एक हज़ार आज भी रखेंगे। अगर आप वीडियो देख रहे हैं और आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो आप लाइक जरूर कर दीजिए, नहीं भी पसंद आ रहा है तो भी लाइक कर दीजिए, क्योंकि तुम्हारा क्या जाता है लाइक करने में, है ना। तो लाइक तो कर ही दो। फिलहाल आपके सजेशंस आमंत्रित रहेंगे। अब से ये Current Affairs सुबह सात बजे ही आता रहेगा और मंडे टू सैटरडे आएगा। संडे को वीकली Current Affairs का प्लान है, लेकिन इस संडे जो आप अगस्त का जलजला कह रहे हैं वो आ जाएगा। तो अगस्त का जलजला मैं इस मंथ में आपको करा दूंगा, आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है, टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं है। दूसरा बात है, इस बार का जो वीकली Current Affairs है हो सकता है कि वो हम लोग एक एक आध दिन बाद कर लें, लेकिन इस महीने इस संडे जो है वो हम लोग अगस्त का जलजला कंप्लीट कर लेंगे। तो जी हाँ, अब आपको जानकारी मिल गई। बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिएगा। हाँ जी, अगस्त मंथ का जलजला when when बार बार पूछ रहे हो, बता तो दिया भैया मेरे।
कर लेंगे। कोई डाउट है, कोई परेशानी हो तो बता दीजिए। सर Current Affairs पाँच बजे कर दीजिए। यार पाँच बजे बहुत दिक्कत हो जाती है, टीम उठ नहीं पाती है और बाद में फिर मुझे गालियां पड़ेंगी कि सर सुबह भी पाँच बजे भी उठाते हो, रात के दस बजे तक भी पढ़ाते हो, क्या चाहते हो, है ना। तो थोड़ा सा फीजिबल नहीं है पाँच बजे Current Affairs ला पाना, लाइव फीजिबल नहीं है। रिकॉर्डेड अगर होगा तो रिकॉर्डेड लाने की हम कोशिश करेंगे कि बात कर लेते हैं कि रिकॉर्ड करके दे दिया करें, तो वो रिकॉर्डेड आप देखोगे। आप बताओ रिकॉर्डेड Current Affairs चलेगा? अगर रिकॉर्डेड चलेगा तो मैं पाँच बजे आपको दे दूंगा। बिल्कुल भी पढ़ेंगे आप, पढ़े, आप परेशान ना हो। मैंने आपसे पहले भी बोला है कि मैं जो करने वाला हूं, मैं ये करने वाला हूं। कल मैंने आपको रीजनिंग वाली क्लास में बताया था कि नौ बजे रीजनिंग की क्लास आ रही है, तो जो बच्चे रीजनिंग की क्लास में लाइव नहीं आ रहे हैं, भैया हाथ जोड़ के विनती है, आ जाओ लाइव। आपके राहुल सर की इज्जत का सवाल है, काहे मेरी इज्जत का फलूदा कराए दे रहे हो तुम लोग, हैं? हमने बड़े बड़े वादे किए, हम बहुत बहुत सारे बच्चे हमको देखते हैं, बहुत सारे बच्चे हमको देखते हैं, और तुम लोग सब बेइज्जती कराए दे रहे हो मेरी। लाइव ठीक है, अच्छा लाइव ही ठीक है, नहीं नहीं नहीं, सब देखो नहीं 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 लिखने लगे, तो लाइव ही चलने दो। और रीजनिंग की क्लास नौ बजे आ रही है, रीजनिंग की क्लास भी ज्वाइन करिए, वो railway के हिसाब से अभी चल रही है। ssc वाली क्लास एक हफ्ते के अंदर हम शुरू कर देंगे। कल आपको पता है इकतीस दिसंबर का नोटिफिकेशन डाला है सीजीएल ने कि इकतीस दिसंबर को टीयर वन का रिजल्ट आएगा, तो इकतीस दिसंबर को टीयर वन का रिजल्ट आएगा, तो ये मान के चलो कि जनवरी फरवरी में आपका टीयर टू होने के चांसेस हैं। मतलब ये पुराना वाला कैलेंडर जो है वो फॉलो हो रहा है, ठीक है, सात बजे ही ठीक है। दूसरा एक और बात मैं आपको बताना चाह रहा था, आप सभी इंतजार करिए, आप में से किसी के पास अगर ग्रुप डी के पेपर हैं या एनटीपीसी के पेपर हैं, कंपाइलेशन फॉर्म में है, तो उसे टेलीग्राम ग्रुप में डाल दें ताकि मुझे वो प्राप्त हो जाए, या फिर मेरी मेल आईडी में आपको मुझे मेल कर दे। मेरी मेल आईडी ले लीजिए, Rahul Mishra M I T S at the rate Gmail dot com, R A H U L M I S H R A M I T S at the rate Gmail dot com. तो इधर मुझे मेल कर दो अगर आपके पास पेपर है। मैं उसका कंपाइलेशन चाह रहा हूं कि आपको कंपाइलेशन करा दूं, वैसे मैं ढूंढ रहा हूं, मुझे मिल जाएंगे, लेकिन फिर भी अगर आप लोग कर देंगे तो मुझे ढूंढना नहीं पड़ेगा। कंपाइलेशन इसलिए कराना चाहता हूं, मैं चाहता हूं कि एनटीपीसी में जितने आए, सीजीएल में जितने आए, सीएचएसएल में जितने Current Affairs आए, वो सारे Current Affairs के क्वेश्चन को एक जगह इकट्ठा कर लिया जाए, वो Current Affairs के क्वेश्चन आपको करा दिए जाए। और क्या करा दिया जाए, और आपको ये करा दिया जाए कि जितने भी प्रश्न हैं उनके आसपास के जो प्रश्न बन सकते हैं, भाई मान लो अगर उस जगह की उस न्यूज को एग्जामिनर ने देखा है तो उसके आसपास की और चीजें भी देखी होंगी, तो उसके आसपास की जो भी न्यूज है वो भी आपको कवर करा दी जाए। एक बड़ा वीडियो बनेगा लेकिन एकदम कायदे वाला बनेगा, मतलब वो उससे फंसने के चांसेस बहुत रहेंगे। आपको क्या लगता है ये आइडिया ठीक है, मेहनत करी जाए इसके ऊपर कि ना करी जाए? फिलहाल फिलहाल आज के लिए इतना ही। Thank you so much, bye bye, take care, ध्यान रखिएगा अपना। पीडीएफ आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, मिल जाएगी मंथली Current Affairs, ठीक है, आ गया है समझ में? हाँ। चलो चलो, बाय बाय, टेक केयर।